क्या भारतीय जनता पार्टी अपनी ही सांसद kangana ranaut की फिल्म रिलीज नहीं होने देना चाहती है, सिर्फ अपने वोटों के लिए, सिर्फ इसलिए कि कहीं सिख वोट उनके हाथ से ना चले जाएं? दोस्तों, ऐसा इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि इस वक्त kangana ranaut की फिल्म emergency पर emergency लगी हुई है। जी हाँ, कंगना की फिल्म रिलीज ही नहीं हो पा रही और इसकी सबसे बड़ी वजह kangana ranaut की ही पार्टी भारतीय जनता पार्टी को माना जा रहा है। दोस्तों, kangana ranaut ने भारतीय जनता पार्टी की इतनी चाटुकारिता की, तारीफें कर करके कर करके मोदी जी की बखान कर करके मैडम भारतीय जनता पार्टी की सांसद तो बन गई हैं, लेकिन अब उनका जो फिल्मी करियर है उस पर मुसीबत आ गई है। kangana ranaut तमाम प्रोपेगेंडा फिल्में बनाती हैं और एक और उनकी जो प्रोपेगेंडा फिल्म है जो रिलीज होने वाली है emergency, अब उस पर मुसीबत आई हुई है। kangana ranaut की ही पार्टी इस बात से घबराई हुई है कहीं kangana ranaut की फिल्म का असर भारतीय जनता पार्टी के वोट बैंक पर ना पड़ जाए। दरअसल जी इंटरटेनमेंट ने Bombay High Court में बताया है कि BJP के इशारे पर ही kangana ranaut की फिल्म को रोका जा रहा है। अब जरा पूरी खबर को भी समझिए। ये देखिए, ये बार एंड बेंच की रिपोर्ट है। रिपोर्ट में क्या लिखा हुआ है वो हम आपको बताते हैं। खबर को जरा गौर से देखिएगा। खबर में लिखा है कि Bombay High Court ने गुरुवार को कहा है कि रचनात्मक आजादी और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता पर अंकुश नहीं लगाया जा सकता है और सेंसर बोर्ड कानून व्यवस्था खराब होने की आशंका के कारण किसी फिल्म को सर्टिफिकेट देने से इनकार नहीं कर सकता है। यानी कि कोर्ट कह रहा है कि किसी भी रीजन से kangana ranaut की फिल्म को रोका नहीं जा सकता है, वो उनकी मर्जी है अगर वो फिल्म बनाना चाहती हैं किसी भी रचनात्मक टॉपिक पर। लेकिन आगे सुनिए, जस्टिस बीपी कोलाबावाला और जस्टिस फिरदौस पूनीवाला की खंडपीठ में kangana ranaut की फिल्म emergency को सर्टिफिकेट जारी करने के सिलसिले में फैसला नहीं लेने पर केंद्रीय फिल्म प्रमाण बोर्ड यानी कि cbfc के प्रति नाराजगी व्यक्त की गई है और 25 सितंबर तक निर्णय लेने का आदेश भी दिया है। कोर्ट ने कहा है कि kangana ranaut BJP सांसद, ऐसे में क्या सत्तारूढ़ पार्टी नहीं चाहती अपनी ही सांसद की फिल्म रिलीज हो? तो दोस्तों, इस तरीके से बड़ा आरोप भारतीय जनता पार्टी पर कोर्ट ने लगाया। कोर्ट ने पूछा है कि क्या भारतीय जनता पार्टी कंगना की फिल्म रिलीज नहीं होने देना चाहती है? रिपोर्ट में आगे क्या लिखा है उस पर भी गौर करिए। लिखा है, बेंच ने पूछा कि क्या cbfc को लगता है कि इस देश के लोग इतने भोले भाले हैं कि वो फिल्म में दिखाई गई हर बात पर विश्वास कर लेंगे? याचिकाकर्ता ने दावा किया है कि cbfc राजनीतिक कारणों से फिल्म को प्रमाण पत्र जारी करने में देरी कर रहा है। इस पर कोर्ट ने कहा कि फिल्म की सह निर्माता kangana ranaut स्वयं भारतीय जनता पार्टी की सांसद है और क्या सत्तारूढ़ पार्टी अपनी सांसद के खिलाफ काम कर रही है। kangana ranaut ने फिल्म में पूर्व प्रधानमंत्री दिवंगत इंदिरा गांधी की मुख्य भूमिका निभाने के अलावा इसका निर्देशन और सह निर्माण भी किया है। अभिनेत्री ने इस सप्ताह की शुरुआत में cbfc पर रिलीज में देरी करने के लिए प्रमाण में बाधा डालने का आरोप भी लगाया है। तो आप समझ सकते हैं कि क्या हालत इस वक्त kangana ranaut की हो रही होगी। लेकिन kangana ranaut से अब भारतीय जनता पार्टी में क्योंकि वो सांसद हैं, इसीलिए अपना ये दुख ना तो निगलते बन रहा है ना ही उगलते बन रहा है। बेंच आगे क्या कहती है वो भी सुनिए। बेंच ने कहा कि आपको यानी कि cbfc किसी न किसी तरह से निर्णय लेना होगा। आपके पास ये कहने का साहस होना चाहिए कि यह फिल्म रिलीज नहीं हो सकती। कम से कम तब तक आपके साहस और निर्भीकता की सराहना करेंगे। हम नहीं चाहते कि cbfc टाल मटोल की मुद्रा में रहे। अदालत जी एंटरटेनमेंट एंटरप्राइजेस द्वारा दायर याचिका पर सुनवाई कर रही थी, जिसमें cbfc को फिल्म emergency के लिए प्रमाण पत्र जारी करने का निर्देश देने का अनुरोध किया गया है। दोस्तों, cbfc क्योंकि एक आ, सेंट्रल बोर्ड है, सेंट्रल आ, की केंद्रीय संस्था है, इसीलिए अब सवाल केंद्र सरकार पर उठ रहा है। कोर्ट भी ये कह रहा है कि भाई cbfc या तो सीधे सीधे निर्णय ले, बता दे कि फिल्म रिलीज होगी कि नहीं होगी। अगर नहीं भी रिलीज होनी है तो बताए ना, इस तरीके से टालमटोल क्यों किया जा रहा है? क्या cbfc ये नहीं चाहती कि kangana ranaut की ये फिल्म रिलीज हो? और अगर ऐसा है तो क्या भारतीय जनता पार्टी खुद अपनी सांसद के साथ ये सब कुछ कर रही है? क्योंकि दोस्तों अगर देखा जाए तो भारतीय जनता पार्टी अपने हाथों से सिख वोट नहीं जाने देना चाहती। किसान आंदोलन की वजह से भारतीय जनता पार्टी पहले ही घिरी हुई है। सिख जो हैं वो भारतीय जनता पार्टी से नाराज हैं। चाहे आप दोस्तों हरियाणा में देख लीजिए, चाहे आप पंजाब में देख लीजिए, उत्तर प्रदेश में भी कहीं ना कहीं सिखों की अच्छी आबादी है। उत्तर प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, ये तमाम और जम्मू कश्मीर भी। तो इसीलिए जब अब विधानसभा का समय है, विधानसभा चुनाव हो रहे हैं तमाम राज्यों में, इसमें भारतीय जनता पार्टी बहुत ही टेंशन में है, घबराई हुई है। भारतीय जनता पार्टी के लिए kangana ranaut ही मुसीबत बनती जा रही है। kangana ranaut जिस तरीके के बयान देती हैं उस वजह से भारतीय जनता पार्टी को पहले ही उनके बयानों को खारिज करना पड़ता है। यहाँ तक कि कहना पड़ता है कि भाई कंगना जी आप थोड़ा कंट्रोल कर लीजिए। उनको नोटिस तक जारी किया गया कि कंगना जी जरा शांत हो जाइए, इस तरीके के बयान देना बंद कर दिए। लेकिन kangana ranaut की फिल्म अब भारतीय जनता पार्टी के लिए मुसीबत बन गई है। भारतीय जनता पार्टी किसी भी तरीके से वो नहीं चाहती है, वो हाल नहीं देखना चाहती है जो लोकसभा चुनाव में हुआ है। इसीलिए अब इस तरीके के हथकंडे अपनाए जा रहे हैं। लेकिन kangana ranaut बेचारी क्या करें? kangana ranaut के पास आपने देखा होगा एक इंटरव्यू में गई थी और वहां पर kangana ranaut भी ये बात तो नहीं कह पाई अपने मुंह से कि उन्हीं की पार्टी की वजह से, उन्हीं की भारतीय जनता पार्टी की वजह से उनकी फिल्म अटकी हुई है, लेकिन बेचारी विपक्ष से मांग कर रही थी, कह रही थी कि प्लीज मेरी फिल्म रिलीज हो जाने दीजिए। यानी कि kangana ranaut को विपक्ष से हाथ जोड़ना पड़ रहा है, विपक्ष से मांग करनी पड़ रही है कि उनकी फिल्म रिलीज हो जाए। अपनी पार्टी से kangana ranaut कुछ भी नहीं कह पा रही हैं क्योंकि अब सांसदी है, हाथ में सीट तो है ही। इसीलिए अगर देखा जाए तो भारतीय जनता पार्टी में आने के बाद सांसदी की सीट तो kangana ranaut को मिल गई, लेकिन उनका जो फिल्मी करियर है वो मझधार में पड़ा हुआ है। इतनी मेहनत से एक फिल्म बनती है और उसके बाद अगर वो रिलीज नहीं हो पाती तो ये कंगना के पूरे करियर के लिए बहुत बड़ी मुसीबत हो सकती है। आगे भी kangana ranaut को इसका खामियाजा भुगतना पड़ सकता है। अब भारतीय जनता पार्टी का ये जो वोटों के लिए लालच है, ये जो वोट बचाने की तरकीब है, उस पर जनता क्या कहती है वो भी हम आपको बता देते हैं। देखिए, अनुज लिखते हैं कि भाजपा ने यही खेल उस वक्त खेला था जब संजय लीला भंसाली की पद्मावती रिलीज होनी थी और गुजरात में विधानसभा चुनाव में राजपूत वोट बैंक नाराज ना हो जाए, इसलिए पद्मावती की रिलीज को लटकवा दिया। मंडी की सांसद को अब भी समझ में नहीं आया कि भाजपा जैसी पार्टी के लिए चुनाव से बढ़कर कुछ नहीं है। उनके लिए कंगना हजार, मगर कंगना के लिए भाजपा ही सहारा। तो साफ तौर पर यहाँ पर जनता यही कह रही है क्योंकि kangana ranaut तो बहुत मिल जाएंगी भारतीय जनता पार्टी को, लेकिन वोट सबसे जरूरी है भाजपा के लिए, इसीलिए kangana ranaut शायद अभी इस बात को समझ नहीं पा रही हैं। आगे ऋषि चौधरी लिखते हैं कि BJP is power hungry and can go any extent. This shows that the movie is a planned propaganda against Sikhs which is proven in the court now. It's high time that people of India should stand against communal hatred and kick out those who spread communal violence. यानी कि यहाँ पर दो बातें साफ हो गई हैं कि कहीं ना कहीं kangana ranaut से भारतीय जनता पार्टी ही किनारा कर रही है क्योंकि भाजपा सिख वोट नहीं खोना चाहती। और दूसरी चीज़ ये भी खुलकर सामने आ रही है कि कंगना की फिल्म जो है emergency, वो कहीं ना कहीं सिखों को टारगेट तो कर रही है, इसीलिए इस तरीके से उसका विरोध भी हो रहा है। ऐसे में जनता को अब सतर्क हो जाना चाहिए। आगे केपी पाठक लिखते हैं कि इसे पूछना है आज़ादी कब मिली थी। कंगना का वो बयान याद किया जा रहा है जिसमें कहती थी कि आज़ादी 2014 के बाद मिली है, लेकिन आज बेचारी कंगना पर ही emergency लगी हुई है।
टेन पोस्टिंग नाम के एक पेज ने लिखा है कि the emergency is delayed to save BJP from emergency. BJP को Emergency के बचाने के लिए ये Emergency डिले हो रही है। शाहीन लिखती हैं कि कैसी विडंबना है, इंदिरा गांधी पर बनी फिल्म Emergency को BJP ने इसलिए विलंबित किया है ताकि BJP को सिख वोट न मिले। ये आपातकाल नहीं तो क्या है, BJP को आपातकाल से बचाने के लिए आपातकाल में देरी की गई है। प्रोफेसर इलाहाबादी लिखते हैं कि मतलब इन्हीं के पार्टी वाले हैं, पार्टी नुकसान नहीं चाहती। करिश्मा अजीज लिखती हैं कि झांसी की रानी की प्रॉपर्टी बिक गई और BJP मजे ले रही है। उमेश लिखते हैं कि ये दुख का है, खत्म नहीं होता। तो इस तरीके से तमाम लोग kangana ranaut की फिल्म ना रिलीज होने पर सहानुभूति तो जता रहे हैं, लेकिन अब देखना ये होगा कि कंगना की ये फिल्म रिलीज हो भी पाती है या नहीं। और इसके अलावा ये भी हो सकता है दोस्तों कि kangana ranaut की ये फिल्म विधानसभा चुनाव के बाद रिलीज हो जाए। आपको क्या लगता है, अपनी राय में कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइएगा। ये खबर आप ulta chasma uc पर देख रहे हैं। नमस्कार।